है दोस्तों यह चानल प्यूरली मरल फार्मिंग का है दोस्तों मैं ने आलड़े तिल्गु में भी वीडियो बनाना शुरू कर दिया है यह फार्मर्स के लिए जो भी किलाएं दोली मैंने दोस्तों बइसको को बहुत तो सिर्फ तिल्गु में वीडियो बनाना से फार्मर को यूज नहीं रहेगा तो मैंने सुचा कि हिंदी में भी वीडियो बना जाए और फार्मर को सारे डीटेस दिया जाए फ्री में दोस्तों प्री आफ कॉस्ट है यह जो नो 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 नीट टू पे एनिटिंग सो इन फिच आप इस चानल में आपको free of cost आपको सीड कैसे जनरेट करना है और फीड भी कैसे जनरेट करना है ये भी details मिलेंगे आपको environment से आपको मरल का सारा कुछ खाना रहता है ना दोस्तों मरल जो भी खाती है नानवेज एक बात याद कर लें मरल जो भी खाती है मैं बार-बार बलाओं कि नानवेज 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 मरल सिर्फ नानवेज खाती है दोस्तों नानवेज का फीड जो हता है ना उसको हम environment से कैसे जनरेट करता है यह नार्मली फिश फाम में कैसे पलती है मरल फीड कर सीड खाके नेचरली जो मिलता है तो उसी फंडे में हम आपको सारा कुछ डीटेल्स देने वाले हैं तो में इशू है ये वीडियो बनाने का कि हिंदी यूजर्स के लिए जो भी तिल्गू नहीं जाते उनके लिए सब्सक्रेट वीडियो बनाया गया है दोस्तों सब्सक्रेब करें और करें और आने वाले फिचर में और आपको सारे कुछ डीटेल्स मिलने वाले हैं फ्री आफकास दोस्तों जी हां दोस्तों फ्री आफकास आपको सारे डीटेल्स मिल जाएंगे तो सब्सक्रेब करें और यह वीडियो से मैग्सिमम जो सीड माफिया और फीड माफिया है ना द पर लेगा उसके लिए इतने लाक और इतने करोड़ खर्चा करना पड़ेगा और बच्चा भी मर जाता है लास्ट में वो बोलते हैं कि फार्मर की गलती है तुमने इसी दा फार्मिंग नहीं किया तो यह सारे बातें आती हैं दोस्तों तो यह सारे बातों से आपको छुटकर आखे साथा उन्हें दोस्तों को सिर्फ पाइसा कमाना ही मतलब रहता है तो लोग बना रहे हैं ठीक है वो लोक वीडियो बना रहे हैं वह भी जयन्यून नहीं बना रहे हैं बहुद्दा बोलता है कि मैंने एक टन निकाल दिया धो टन निकल दिया प्रोड़क्शन और उसक अब खर के पास रहते हुए आपके फार्म के पास रहते हैं दोस्तों तो आप सब्सक्रेब की चीए तो नर्मली क्या ओता है दोस्तों अगर आप इस वीडियो देख रहेंगे तो आपको एटलिस्ट फोर तू-फाइब इन का कीड़ होना पड़ता है आपको मरल फार्मिंग क ग्राम्स फार्मर को देंगे कर पाएगा और नेचरली तब जया कर उसको समझो की सव गज में अगर फार्मिंग करता है तो तब उसको एक से दो किंटल यह तीन किंटल मचले निकलती है सब्सक्राइब तो नार्मली आइसा नहीं हो रहा है तो मैंने हमारे इदर से स्टेट तेलंगा ना और आंध्रा में भी देखा है और इंडिया में भी यही हाल है छोटा-छोटा बच्चा मरल का रहता है ना दोस्तों दस से पंदरा दिन 20 दिन यह वाले बच्चे को ना पता नहीं यह लोग कहां से ला रहे हैं मुझे लग रहा है कि इंडोनेशा में मरल का भूत सारा बच्चा प्रोडेक्शन निकलता है वो लोग कंटेनर में दालके ना भेज देते हैं शिपों में बहुत सारे इंडोनेशन फार्मर से इधर लेके आत और बंगाल में वेस्ट बंगाल और ब guidance में यह देश देश में वहां पर कडता है तो मारल कि संद्ध था ना तो यह गति चर्ण में चले जाती है तो maximum आपको ड़ेत हो जाती है बच्चे की यह फार्मर सेच जो ना इतने सारे ढ़ेत कर समझे यह थारे बच्चा लाये हैं वो लोग तो इसमें से सब्रहभभ हैं तो फारमर परेशन हो जाता पूसता है कि सीड जो प्रोड क्या है उसको पूसता है तो बोलते हैं कि तुमने ऐसे कि ऐसे क्या उसलिए मर गया तो में रिजन नहीं बोलते हैं लोग सीड माफिया जो फ्रीड माफिया है ना तुमने एक हिलाया होगा तुमने ऐसे पानी रखा होगा तुमने ऐसा देखा हो बैठे है मुझ खोलके और उसका मीडिया जो हता ना मेंस्ट्रीम मीडिया वो कैसे जूढ बोलके ना फार्मर को धोका दे रहा है और जो यूटूबर्स भी बैठे हैं यूटूब में वो लोग भी इसको दलालों के पास पैसे लेकर कैसे प्रमॉट करें इस सारे बातें आप ट्राइंग करो ट्रैनिंग कुछ भी नहीं देखेंगे हम क्या होता है चार से पांच मेने का बच्चा स्क्रीन में दिख रहा होगा दोस्तों चार से पांच मैने का बच्चा सुटिबल होता है मरल फार्मिंग के लिए मंगर यहां पर क्या हो रहा है ना एक 30 डेस का 20 डेस का बच्चा देते हैं मरल के फार्मर को तो मैंग्जम ना वहां पर डेथ हो जाती है बच्चों की 90% किट्स मर जाते हैं वह एक 10% जो 1000 में से 100 बच जाती है और उनको ना लांग जो रहते हैं ना शिकारी है दोस्तों शिकारी टैप की फिश है यह जो सेड़्ल तो आपको सारे डीटल से आने वाले वीडियोस में दे दूंगा नेचरल फूट क्या-क्या है मरल को और कैसे खाती हैं वो ठीक है दोस्तों आप सबस्क्रेब करके रखना शेर करना कोई भी फार्मर फीचर में जाके लास ना होए और दलालों के बातों में ना आये अब मिल पाए ओस्ट तो स्टाट करते हैं पहले डोANT जो प्रासेस राइच ए मना चाहते हैं बाय करना चाहते हैं उनकाना चाहते हैं यह पूंड तो यह सारे आपको मेलें लोग आपको इंकरेज नहीं करेंगे किसके लिए नहीं करेंगे जो नार्मली पॉंड कल्चर में हम करते हैं ना सिंचाई फार्मिंग वह प्रासेस को यह लोग ना यह कुन होता है तो फरस्ट कुछिंड करने से क्या होता है ना डो अनौर ऐसानवर निकलेगा तो यह लोग फाइदा नहीं होगा तो इसी बात का नहीं लोग फाइदा अपफाते हैं और बोलते हैं भाव में बच्चा बच्चा अच्छा फटाप प्रोडेक्शन आ जाता है और अच्छा फटाप नाता है कोई यह तो यह सारे ना जो पैसे ज्यादा खरचा करवाएंगे आपको वाले प्रासेस को यह लोग एक्स्प्लेन करेंगे तो उनको फाइदा मिल चके जो ब्लूर हो एर ब्लूर हो और उनका जो भी सेटप रहता है ना ब्लूर का सिमेंट टैंक का हो यह मेश का जो सेटप है यह सारे के सारे पाइसे फार्मर से निकालने की कोशिश करते हैं दोस्तों तो आपको ना इस चानल सब्सक्राइब करने पर आपको सारे यह डिटेल्स पूरे मिल जाएंगे कैसे फार्मर धोका खा रहा है और आपको फ्री आफ कास्ट ज्यादा खर्चा करना नहीं है और नेजरल पॉंड में कैसे करना है नेजर आपको वीडियो बनाएंगा मैं फ्री में फ्री आप क्वास्ट कैसे मरल को हम खाना खिला सकते हैं ठीक है नेचरल से और सीड माफिया टू हंड़ेट अन फिफ्टी टू हंड़ेट तक सेल कर रहा है दोस्तों फीड मरल का फीड ठीक है वह बोलता है कि यही फीड दालने प दालने से आपको मरल का गुरत अच्छा रहेगा और मोल्टाटी नहीं आएगी तो ऐसे बोलके ना वह यूटूबर के पास जाते हैं उसको दोड़ा पाई से खिला देते हैं वह प्रमोट करने लगता है दोस्तों तो यह लास्ट में क्या होता है कि फार्मर में लास्ट में से चा feder debate कि यूड़ाल नहीं चाहते नहीं की उनका चले जाए यह वीडियो से ना जो प्री आफ नौलेड जुड एंशेण के वैसे हम जो हमारा कि एक और यह तो तो आप जैसे पहना बहुत दोस्तों इस मतलब से बढू यह फार्मर को देने का साइज है सजेस्टबल साइज है यह साइज ना इटलिस्ट त्री इंच से फोर इंच रहेगा दोस्तों और एटीटीटू वन टेन ग्राम्स रहेगा मरल का बच्चा तो यह वाले बच्चों को ना इंडोनेशा हो या बंगाल हो या चिन्नाई हो तुऊ आडो या केरला ठीक है इंडोनेशा मलेशिया बंगाल वेस्ट बंगाल कोलकाता यह वाले फार्मर्स ना यह वाले रीटीड को लेते हैं एस पूरटू फाइटीड इन्स थाम यह सीट अगर हो इन देने का कर्यों से छोटा सा छोटा बच्चा लगा देंगे और बोल देंगे कि अच्छा गुरोथ आएगा ठीक है लास में फार्मर को ना लास आजाता है 90 परसेंटेट हो जाती है किट्स की मरल के तो यहां पर उसको लास आजाता है तो आपको ना मैग्जिमम कभी भी एगर परस्ट स्टेप यह है कि आपको अगर सीड करना है फार्मिंग करना है मरल की तो यह वाले सीड को लेना है दोस्तों फॉर तुफाइब मेंस वाला जो एटी टू हंड़ेड वन टे को लेना पड़ेगा आपको तब जाके आपको बेस्ट रिजल्स हैंगे दोस्तों ठीक है मेरा इंटेंशन यही है हिंदी में मनाइने की कि तेलगो सबको नहीं आती है नार्थ इंदेन पीपल को तो नार्थ इटिया के जो फार्मर से उनको तेलगो नहीं आती हूं जो इंटेंशन यही है दोस्तों मेन इंटेंशन दलाली से बठें और आने वाले दिनों में फ्री आफ कास्ट में सीड कैसे जनरेट करते हैं यह भी वीडियो बनाएंगे दोस्तों फ्री आफ कास्ट फीड कैसे जनरेट करते हैं वो भी बताएंगे आपको मैक्जिम थर्टी ट अपको मिलने माली है दोस्तों फरी आफ कोस्ट को कहीं पर भी जाना नहीं है आपको ट्राइनिंग एंड करना पैसा पे करके और वह दोके वाले जो ड़के ट्राइनर दैप solidarity को есть तुर यह वाले आपको इतने सारे इशुस नहीं आएंगे ठी कहा है और कम से कम में 30 से लेके 40 रुपे के अंदर आपको 1 kg moral का production कैसे निकालना है और सस्ते से इंडिया के दोस्तों को हमारे भाई भेन को कैसे खिलाना है और मार्केट्टिंग भी कैसा करना हुए यह सारी जान कर आपको मिलेगी दोस्तों सब्सक्रेब किजिए और लैक कीजिए कॉमेट कीजिए हां पॉजिटी कॉमेंट्स विल्कम अगर कोई दलाल सीड माफिया फीड माफिया का है और वह निगटिव कॉमेट्स करना चाहि तो ह हम भी उससे लिपट लेंगे उसकी चानल को ठीक है दोस्तों बाई बाई दोस्तों याद रखें सब्सक्रेब कीजिए